पती और पतनी का प्यार एक आदमी ने एक बहुत ही खूपसूरत लड़की से साधी की साधी के बाद दोनों की जिन्दगी बहुत प्यार से गुज़र रही थी वह उसे बहुत चाहता था और उसकी खूपसूरती की हमेशा तारीब किया करता था लेकिन कुछ महीनों के बाद लड़की चर्मरोक इसके इंडिसीज से गर्सित हो गई और दीरे दीरे उसकी खूपसूरती जाने लगी खुद को इस तरह देख उसके मन में डर समाने लगा कि यदि वए बदसूरत हो गई तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा और वए उसकी नफरत परदास्त नहीं कर पाएगी इस बीच एक दिन पती को किसी काम से सेहर से बाहर जाना पड़ा काम खत्म कर जब वए घर वापस लोट रहा था उसका एक्सीडेंट हो गया एक्सीडेंट में उसने अपनी दोनों आँखें खो दी लेकिन इसके बाबजूद भी उन दोनों की जिन्दगी सामान तरीके से आगे बढ़ती रही समय गुजरता रहा और अपने चैर्मरों के कारण लड़की ने अपनी खूपसूरती पूरी तरह गबा दी वए बदसूरत हो गई लेकिन अंदे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था इसलिए इसका उनकी खुशाल बिभायत जीवन पर कोई पिरभाव नहीं पड़ा वए उसे उसी तरह प्यार करता रहा एक दिन उस लड़की की मौत हो गई पती अब अकेला हो गया था वए बहुत ही दुखी था वए उस सहर को छोड़कर जाना चाहता था उसने अंतिम संसकार की सारे किरिया भी थी पूर्ण की और सहर छोड़कर जाने लगा तबी एक आदमी ने पीछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा अब तुम बिना सहरे के अकेले कैसे चल पाओगे इतने साल तो तुमारी पत्नी तुमारी मदद किया करती थी पती ने जवाब दिया दोस्त मैं अंदा नहीं हूं मैं बस अंदा होने का नाटक कर रहा था क्योंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता कि मैं उसकी बदसूर्थी देख सकता हूँ तो यह उसे उसके रोग से ज़्यादा दर्द देता इसलिए मैंने इतने साल अंदे होने का दिखावा किया वह बहुत अच्छी पत्नी थी मैं बस उसे खुष रखना चाहता था सीख खुष रहने के लिए हमें भी एक दूसरे की कमियों को पिरती आंके बंद कर लेनी चाहिए और उन कमियों को नजर अंदाज कर देना चाहिए कैसी लगी दोस्तों कानी कमेंट करके ज़रूर बताएं सब्सक्राइब मैं चैनल